महाराष्ट्र के दिग्गज नेता अशोक चौहान के भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने के बाद अब मध्य प्रदेश के एक्स सीएम कमलनाथ के पार्टी छोड़ने की खबरें लगातार सुर्खियां बटोर रही हैं। वहीं बीते शनिवार को पूरे दिन मीडिया के साथ साथ राजनीतिक गलियारों में भी यही खबर चलती रही। कांग्रेस के दिग्गज नेता और एक्स सीएम कमलनाथ अपने बेटे Nakul Nath और अन्य नेताओं के साथ बीजेपी का दामन थाम सकते हैं। आपको बता दें कि फैली हुई इस खबर में राजनीतिक सरगर्मियों का पारा लगातार पूरे दिन हाई रखा। बीजेपी में शामिल होने की खबरों के बीच कमलनाथ भी दिल्ली पहुंचे। इसी बीच दिल्ली पहुंचने के बाद कमलनाथ ने बीजेपी में शामिल होने की अटकलों को शांत करते हुए अपने समर्थकों और मीडिया को बताया कि आप लोग बहुत उत्साहित हो रहे हैं, ये मैं नहीं कह रहा हूं, आप लोग कह रहे हैं। अगर ऐसी कोई बात होगी तो सबसे पहले आपको मैं जानकारी दूंगा। उन्होंने कहा कि मैं उत्साहित नहीं हूं, ना इस तरफ ना उस तरफ। अगर ऐसी कोई बात होगी तो सबसे पहले आप लोगों को खबर करूंगा। कमलनाथ के भाजपा में शामिल होने की खबरों पर एमपी कांग्रेस अध्यक्ष जीतू तिवारी ने संबोधित करते हुए कहा कि ये खबरें निराधार है। क्या आप सपने में भी सोच सकते हैं कि इंदिरा जी का तीसरा बेटा कांग्रेस छोड़ सकता है, जिसके नेतृत्व में दो महीने पहले हमने चुनाव लड़ा है। जीतू पटवारी ने कहा, कमलनाथ सिंधिया से अलग हैं और अपने पद और सम्मान के लिए वो अपना मन, वोट और पार्टी नहीं बदलेंगे। वो अपने जीवन में हर पद पर कार्य करते हैं। मुझे नहीं लगता कि उनके लिए ये विश्वास करना भी सही है कि वो बीजेपी में जा सकते हैं। इसी तरह की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए the ground news को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।